एक और Concept Test लेते हैं बच्चों। What will happen with the balloons if air at high speed is blown in between them? यानी कि इस सिस्टम को अगर आप देखें, ये भाई साहब इन्होंने दो गुब्बारे लटका रखे हैं, इसके बीच में ये हवा को फूक रहे हैं। तो he is trying to blow the air and he is blowing the air. तो अब आपसे सवाल ये पूछा गया है कि जब हम उनके बीच की हवा को पुश करेंगे, ब्लो करेंगे, तो बलून्स पे क्या असर पड़ेगा? क्या वो नज़दीक आएँगे, क्या वो दूर जाएँगे? ये इस प्रश्न का उत्तर आपको देना है। वैसे बच्चों अगर आप पिछले प्रश्न को याद करें तो बर्नौलीज प्रिंसिपल लगाने पे आपको आइडिया लग जाना चाहिए कि किसी रीजन पे आ, अगर हाई वेलोसिटी से आपका फ्लूइड पास कर रहा है तो उस रीजन पे प्रेशर पे उसका क्या असर पड़ेगा। हिंट मैंने आपको दे दी है, तीस सेकंड का समय भी देता हूँ, आप खुद आंसर तक पहुँचे। तो बच्चों आई होप आपने आंसर निकाल लिया होगा। आप देख सकते हैं कि जैसे ही भाई साहब इन दो बलून्स के बीच की एयर को ब्लो करते हैं, ये दोनों ही बलून्स नज़दीक आ जाते हैं। So the answer is they will come closer. बच्चों ये कुछ वैसा ही इसका जवाब है जैसा कि पिछले प्रश्न का था कि जब आप बीच वाले रीजन में, बलून्स के बीच वाले रीजन में आप एयर को हाई वेलोसिटी से ब्लो करते हो, तब आप एक्चुअली उस रीजन पे लो प्रेशर क्रिएट करते हो और लो प्रेशर होने के कारण ये बलून्स आपस में करीब आ जाते हैं।